कजन फ्रोड सहीया फिल्म रिलीज की कगार पर जानना चाहूंगा कैसे आप फिल्म का हिस्सा बने अगर आपको शुरू से बता हूं तो मैं आई थी मॉंबे और थेटर कर रही थी मुझे पता चला कि audition हो रहे है। मैं गई audition के लिए और फस के आपको पो समेर पता तो मैं बहुत बड़ी बात थी और मैं एकदम नियू थी तो मैंने इस तरीके से मुझे फिल्म मिली और अफकॉस पार्ट बनके, इस फिल्म का पार्ट बनके मुझे बहुत खुशी हुए क्या आप मानती है कि आपकी केरियर में एक टर्निंग पॉइंट होगा फिल्मिंग फ्लॉट से ही हैं? अफकॉस कह सकते हैं क्योंकि तर्निंग पॉइंट तो पता नहीं मुझे क्या होता है मैं नहीं चानती है यह जरूर कह सकती हूं कि जब भी मैं आशद बार्ची या बड़े पॉड़क्शन या प्रिकास जी जैसे लोगों के साथ जब भी काम करती हूं तो एक अलग एक्सपीरियन्स होता है कि आपको कुछ करने को मिले और अच्छा पॉड़क्शन मिले अच्छे ऑपोजिट अच्छे अच्छे हूं तो को एक्टर्स अच्छे हूं आपके तो I think मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और मैंने I think 2014 में ये फिल्म की फिल्म थोड़ी सी डिले है थोड़ा लेट रिली अच्छे हूं प्रीज और मेरे लिए बड़ी बात है अचलिया पाड़ फिल्म सो क्या ब्रीफ तर डिरेक्टर का पिकरिदार को लेकर आपके कास्टिं चल रहे थी और जो कास्टिंग डेरेक्टर से वहां पर उन्होंने मुझे बताया कि करेक्टर का नाम है नमिता जो कि म आपकोस कंसर्न होती हैं और कहीं ना कहीं थोड़ा सा वो चीजे मतलब तुम का बाओगे टाइप्स तो उस तरीके की वाइप है और मुझे शेयर किया उन्होंने ब्रीफ किया कि यह अर्शत के ऑपजिट है वो उसकी वाइप है नमिता पन अफ दा वाइप है तो अर्शत अर्शत वारसी तो आपकोस मैंने उनकी फल्मे देखी हैं मुझे बहुत कुछी होई कि मुझे उनकी ऑपजिट यह उनकी वाइप का रोल निभाने का मौका मिल रहा है इतना बढ़ा पॉड़क्शन है बैनर है और डिरेक्टर्स अच्छे हैं और कोस क्या सीख आपने अर् अर्षान्स कमेडी का है हम कह सकते हैं कि उनका कोमेड़ी पंच बहुत अच्छा वस मतलब अमेजीग अमेजां आपनेजंग हमे गार déjàzd पिर्जाद बार्षासिर भार्स के साथ है हम कैसकते हैं कि लवाबेकैंगी ने बहुत क्यों बहुत अलगर थे तो आपन तो परस्स थिंक तो कि ऐसा कोई सीन नहीं था और होता है तो आपको पत्नी नाम से पता चल रहा होगा वागा प्रोड सेहा तो प्रोड मतलब वो प्रोड है और उसने कुछ छारपाश शादियां करी हैं तो उसमें से बन आप दो बाइफ एक फिल्म से भी भी सीर्टी चाजरपती हैं तिया जुट वगा उसे और अब आसमास्ता ने डरेक कि ती हां फिल्म ने थी आपकार्स फिल्म भी अच्छी थी ने हैं तो हम नहीं कह सकते हैं कोई यह सीज नहीं है बिकाज जब आप एक प्लाटफॉर्म पे होते हो, एक्टर्स अलग होते हैं, सब्जेक्ट भी कही नगई डिफरेंट होता है, आप ज़रूर वो कह सकते हो कि तीन वीवियां थी उसकी काफिल की, बट मुझे नहीं लगता कि अपरेजन जैसे कुछ चीज़ है. की आप मानते हैं कि एक चीज़ सिमिलर हैं आप, बट कैसे उसे पलोगा स्केर्म पढ़ाय हैं, वो आप नहीं कह सकते हैं क्यूंकि अभी फिल्म नहीं देकी। की आप मानते हैं कि कपिल और अर्शद को श्कンタरेक्हाओं होगऌ है। ने सवाल ही ने मुटता है। कपिल बहुत अच्छे अश्चे कॉमेडेन, बहुत अच्छे एक्टर भी हैं और अर्शदवार्शी अलग हैं, वो भी बहुत अच्छे एक्टर लेकिन नहीं कह सकते क्या चाल? प्रीस प्रीस दीज में मतलब दो एक्टर को आप कभी भी कंपरने कर सकते मुझे ऐसा लगता है उसे अच्छा उसे बुरा doesn't matter ऑड़ आप किसी को पंपरने कर सकते या किसी की और लउक चीजों को या हम कहते हैं कि वो करती है मदुबाला से लेकिन वो मदुबाला नहीं है, of course ओके आपके लिए क्या चालेंज था इस फिलिम में काम करते हो वक्त? चालेंज, ऑफकॉस, थेटर से सिनमा में आना मेरे लिए सब चालेंज यही था क्योंकि इतने बड़े प्रड़क्शन में मैंने कामरा फेस नहीं किया था तो थोड़ा मतलब अफकॉस, मेरे लिए तो चालेंज था और लेकिन मुझे बिल्कुल भी बताने चला सब लोग बहुत अच्छे थे, बहुत कॉपरेटिव थे सब लोग मुझे फुल-on सपोर्ट किया मतलब फर्स दे मेरा शूट था और हम लोग बोपाल में शूट कर रहे थे तो मेरा सोलो सीन था और मैं मतलब बहुत जादा अनकमफुर्ट फील कर रही थी कि मतलब कैसे करूं, क्या करूं बहुत डर रही थी और तो मुझे सौरप सर ने जो इस फिल्म के डिरेक्टर है उन्होंने बहुत मुझे सपोर्ट किया बताया कि कैसे मतलब लुक कहां पर रगते हैं, किस तरह से एक्सप्रेशन देते हैं और तो तहाई तीन साल पहले की बात है तो मैंने तो बहुत को सीखा क्या आप मानती है फिल्म को डिले होने के ऐसे कोई फरक पड़ेगा मुझे तो नहीं लगता है, हाँ डिले तो अकसर कई सारे प्रोजेक्स हो जाया करते हैं मेभी कई सारी चीजे होती होंगी, I don't know बट नहीं क्यों फरक यो पड़ेगा, मुझे नहीं लगता है किस जॉन में देखती हैं फिल्म को Zon Innocence थ्रिलर है, कॉमड़ी में मालम पड़ता है किस तरह की कॉमड़ी होगी, का साल कहीं फिल्मे इति हैं कैसे उन फिल्मों से अलग होगी क्या खाब्स होगा जब मैं कामड़ी की बात करता हो अलग तो यही से हो जाता है जब मैं कहती हूँ कि फ्रॉट सहिया में एक पती की पांच पत्नी आ है तो अलग तो यही से हो गया ना कॉमेडी यही से शुरू हो गई तो यह अलग है I think और अफकोस अर्शद बासी की कॉमेडी देखने लायक होगी क्या मैसेज देना चाहिए और ने से क्यों आए और फिल्म का हिस्ता होगी जो भी अर्शद बासी के फैन है या अफकोस कॉमेडी देखना चाहते हैं कॉमेडी पसंद करते हैं तो अफकोस यह फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए कड़ करण